Hello everyone, this is Sachin Rana here, welcome to my new video. इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Hyperconjugation. पिछली बार तक हम लोगों ने inductive effect, resonance part one, resonance part two जिसके अंदर mesomeric एक्सेट्रा सब हम देख चुके हैं। इस वाले पार्ट में हम लोग करने वाले हैं Hyperconjugation. ठीक है, स्टार्ट करते हैं Hyperconjugation के साथ। आप लोग होप कर रहा हूं मैं कि प्रॉपर तरीके से फॉलो कर रहे होंगे। अब स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें बताता हूँ। पहली बात तो आपको आज एम एस चौहान से Homework मिलेगा, ठीक है, तो उसके लिए तैयार रहना। टेलीग्राम के ऊपर Homework मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर अगर आपने अभी तक उसमें सब्सक्राइब नहीं किया है। दूसरी चीज़, Hyperconjugation भी हमारे पास एक हाइपोथेटिकल फिनोमिनन है, ठीक है। जैसे resonance हाइपोथेटिकल होता है, सिमिलरली मेरे भाई Hyperconjugation भी हाइपोथेटिकल होता है। अब जहां पे भी कोई हाइपोथेटिकल चीज़ आए उसको क्यों पढ़ाया जाता है वो आपको पता ही है, because Hyperconjugation resonance की तरह ही यूज होता है थ्योरेटिकल एंड एक्सपेरिमेंटल डाटा को मैच करवाने के लिए, ठीक है। आइए देखिए, समझते हैं कि Hyperconjugation बनाया क्यों गया। तो साइंटिस्ट ने क्या किया, उन्होंने चार मॉलिक्यूल्स यहाँ पे लिए, बेसिकली बेंजीन, बेंजीन के ऊपर एक बार उन लोगों ने लगा दिया मिथाइल, मतलब बेसिकली टोलुइन, एक बार लगा दिया इथाइल, मतलब इथाइल बेंजीन, कॉपी पेस्ट कर लेते हैं चारों बेंजीन्स को, एंड एक बार लगा दिया टर्शरी ब्यूटाइल बेंजीन। तो basically methyl, ethyl, propyl and tertiary butyl, isopropyl, ठीक है, ये आपके पास बन के आ रहे हैं चार ग्रुप्स। अब साइंटिस्ट ने क्या किया, साइंटिस्ट ने इसको रिएक्ट किया एक इलेक्ट्रोफाइल के साथ। इलेक्ट्रोफाइल बोलने का मतलब क्या होता है, बेसिकली इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। जब हम आपको ई एस पढ़ाएंगे एरोमेटिक के अंदर तब और क्लियर होगा। अभी के लिए आप लोग समझ सकते हो कि ई के ऊपर प्लस है, मतलब कोई ग्रुप है जिसके ऊपर प्लस है, for example C H three plus, B R plus, C L plus, वो सब के सब इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेंगे अभी के लिए, because वो सब के सब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफाइल मतलब एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज मैं कंसीडर करना चाह रहा हूं। तो अगर आप ध्यान से समझो तो क्या आपको समझ आ रहा है कि जो चारों बेंजीन्स हैं वो हमारे पास इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज हैं। ये कैसे डिसाइड हुआ, देखिए ना ध्यान से, यहां पे भी प्लस आई लग रहा है, यहां पे भी प्लस आई लग रहा है, यहां पे भी बेंजीन के ऊपर प्लस आई लग रहा है, एंड भाई साहब यहां पे भी बेंजीन के ऊपर प्लस आई लग रहा है। तो बेसिकली चारों केसेस में बेंजीन के ऊपर प्लस आई effect लग रहा है। तो लॉजिकली, लॉजिकली अगर हम समझे तो इलेक्ट्रॉन रिचनेस का ऑर्डर क्या होना चाहिए, अगर मैं चारों बेंजीन की इलेक्ट्रॉन रिचनेस को कंसीडर करूं तो वो हो जाना चाहिए डी सी बी ए।
सिंपल inductive effect का एप्लीकेशन यहाँ पे आपके पास हो रहा है। लेकिन जब एक्सपेरिमेंट हुआ, जब मैंने चारों बेंजीन्स लिए और एक्सपेरिमेंट किया, तो मैंने ये देखा, क्या देखा कि जो इलेक्ट्रोफाइल है वो सबसे पहले बेंजीन नंबर ए के साथ जाके लगा, मतलब इसके ऊपर हमला किया। मतलब टाइम की बात कर रहा हूं, जैसे फॉर एग्जांपल समझाने के लिए यहां पे पांच सेकंड में रिएक्शन हुआ, तो यहां पे लेट मी से 11 सेकंड्स में हुआ, यहाँ पे 15 में हुआ, यहाँ पे 22 में हुआ, ऐसे हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल्स में टाइम के ले रहा हूँ। समझ आया नहीं आया? तो जब हमने एक्सपेरिमेंट किया तो हमने देखा कि जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उसका बिल्कुल विपरीत हो रहा था। इसका मतलब वंस अगेन जो थ्योरेटिकल डाटा है वो एक्सपेरिमेंटल डाटा के साथ मैच नहीं कर रहा था। और जब भी ये सिचुएशन हो जाएगी कि थ्योरेटिकल एंड एक्सपेरिमेंटल मैच ना करे, तो वहां पे हम लोगों को फिर थ्योरी में कुछ रिवीजन करना पड़ता है। मतलब यहाँ पे inductive effect फेल हो गया आपके सामने, mesomeric effect मतलब resonance भी फेल हो गया। इसका मतलब कोई ना कोई नई चीज हो रही होगी जिसके द्वारा ये ऑर्डर गलत बन रहा है, लेकिन ऊपर वाला जो बिल्कुल इसका ऑपोजिट है वो सही बन रहा है। बस इसी प्रोसेस को समझाने के लिए नया कंसेप्ट बनाया गया जिसका नाम है Hyperconjugation. Hyperconjugation तो पॉज करके लिख लीजिए, ये बेसिक सी थ्योरी इसकी बन के आती है, जो डेरिवेशन है कहां से हुआ। अब इसका मतलब समझते हैं। तो अभी तक हमें ये समझ आ गया कि भाई साहब ना ही आपके पास inductive effect का यहाँ पे कोई एप्लीकेशन हो रहा है, ना ही आपके पास mesomeric या resonance का कोई effect हो रहा है। मतलब अगर मैं एक मॉलिक्यूल लेता हूं, ध्यान से देखिए जो हमने पिछले पेज पे लिया था ना टोलुइन, वही लेना चाह रहा हूं। तो अगर मैं टोलुइन लेता हूं, that is benzene के ऊपर CH3, benzene के ऊपर CH3, बिल्कुल ध्यान से देखिए, जो पाई बॉन्ड है, पाई बॉन्ड उसका पी ऑर्बिटल ऐसा होगा ना, ऐसा कैसे आपको पता है ना, पैरेलल ओवरलैप से पाई बॉन्ड बनता है, वही बनाया है। एंड जो सिग्मा बॉन्ड्स होंगे, सिग्मा ऐसे मान लेते हैं, सिग्मा सिग्मा, ये है पाई के पी ऑर्बिटल, ठीक है। तो अब अगर आपको एक चीज ध्यान से समझ आ रही होगी, जब हमने resonance देखा था, जैसे फॉर एग्जांपल इसे में देख लो, तो resonance के टाइम पे हमने क्या देखा था कि पी ऑर्बिटल का पी ऑर्बिटल के साथ इंटरैक्शन हो रहा था बेंजीन के अंदर, पी ऑर्बिटल का पी ऑर्बिटल के साथ इंटरैक्शन हो रहा था बेंजीन के अंदर। लेकिन अगर मैं Hyperconjugation कंसीडर करता हूं यहाँ पे तो आपको कोई पी ऑर्बिटल दिखाई ही नहीं दे रहा है, मतलब पाई बॉन्ड बोलना चाह रहा हूं, कोई पाई बॉन्ड दिखाई ही नहीं दे रहा है। इसका मतलब जो अभी तक हमने पढ़ा उससे कोई नई चीज हो रही होगी। बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे एक्चुअली एक नई चीज ही हो रही है, and that is, that is the p orbital and sigma bond का interaction, and that is p orbital and sigma bond का इंटरैक्शन। समझ आ रहा है क्यों ऐसा हो रहा है? बिकॉज अभी तक जो हमने पढ़ा है दैट इज पाई पाई का इंटरैक्शन, ठीक है, पाई पाई का इंटरैक्शन, या आपके पास inductive effect के टाइम पे इलेक्ट्रॉन क्लाउड का इंटरैक्शन, वो सब तो नहीं हो रहा है इसके अंदर। इसका मतलब कोई ना कोई नई चीज हो रही है एंड वही नई चीज हमारे पास है अब सिग्मा बॉन्ड का भी इन्वॉल्व होना। अब फाइनली जाके सिग्मा बॉन्ड आपके पास इन्वॉल्व होने वाला है, जो अभी तक बिल्कुल डॉर्मेंट बैठा था। अब इसको एक और चीज से ध्यान से समझिए। फॉर एग्जाम्पल मैंने बेंजीन लिया, इसलिए बोलता हूँ पहले समझ लो यार, फिर लिख लेना, बाद में बहुत टाइम मिलता है। इसके साथ मैंने C H double bond C H two attach किया। क्या इस मॉलिक्यूल को देख के आपको समझ आ रहा है कि यहाँ पे क्या होने वाला है? यहाँ पे आपके पास कॉन्जुगेशन होने वाला है, ठीक है। इधर से मैं आपका नाम भी डिराइव करूंगा कि hyperconjugation नाम क्यों होता है। तो यहाँ पे ये पी ऑर्बिटल है, आपके पास पाई बॉन्ड है बेसिकली, ये वाला भी पाई बॉन्ड है, पाई बॉन्ड। इन दोनों पाई बॉन्ड्स के बीच में अब इंटरैक्शन हो रहा होगा, इंटरैक्शन हो रहा होगा। इसी इंटरैक्शन को हम क्या बोल देते हैं? इसी इंटरैक्शन को थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं, इसको हम बोलते थे कॉन्जुगेशन। क्या बोलते थे मेरे भाई? कॉन्जुगेशन। एंड कौन सी प्रकार की कॉन्जुगेशन या resonance इस वाले सिनेरियो में एग्जिस्ट करेगी? इस वाले सिनेरियो में मेरे भाई हमारे पास पाई पाई कॉन्जुगेशन एग्जिस्ट कर रही है। पाई पाई कॉन्जुगेशन या पाई पाई resonance एग्जिस्ट कर रही है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? तो इसको हम बोलते थे कॉन्जुगेशन, जहां पे पाई पाई का इंटरेक्शन हो रहा है इस एग्जाम्पल में। इसलिए हम ऊपर वाले को बोलते हैं hyperconjugation. क्या बोलते हैं? Hyperconjugation. Hyper, over and above. Hyper का मतलब पता ना, इससे ऊपर, इससे ऊपर। तो कॉन्जुगेशन तो हमें पता है, लेकिन हमने कॉन्जुगेशन के टाइम पे देखा भी था कि सिग्मा बॉन्ड का तो कोई इंटरैक्शन नहीं होता है। तो अब कॉन्जुगेशन से भी एक स्टेप आगे इवन सिग्मा बॉन्ड तक इंटरैक्ट करने वाला है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं हाइपर, hyperconjugation. क्या बोलते हैं मेरे भाई? Hyperconjugation. अब ऑब्वियसली यहाँ पे डाउट आ रहा होगा कि hyperconjugation में कॉन्जुगेशन कैसे हो रहा है, मतलब resonance कैसे हो रहा है, वो भी बताएंगे आपको, थोड़ा टाइम रखिए यहाँ पे सबर, ठीक है। लेकिन उससे पहले ऑब्वियस सी बात है, मेरा क्वेश्चन यहाँ पे ये रहेगा आप लोगों के लिए कि क्या कॉन्जुगेशन स्ट्रॉन्गर होगा या hyperconjugation स्ट्रॉन्गर effect होगा? जैसे हमने डिराइव किया था ना कि inductive effect वर्सेस mesomeric के टाइम पे mesomeric डोमिनेटिंग बनता है, उसी प्रकार से मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं कि resonance मतलब कॉन्जुगेशन वर्सेस hyperconjugation के टाइम पे कौन ज्यादा डोमिनेट करना चाहिए? सोचिए एक बार, देखिए अब देखो, तो ऑब्वियसली resonance डोमिनेट करेगा hyperconjugation के ऊपर। आप बोलोगे भाई ये कैसे, इसके तो नाम में हाइपर है। ध्यान से देखिए, इसको आप दो तरीके से समझ सकते हो। तरीका नंबर वन, सिग्मा बॉन्ड को तोड़ना मुश्किल है, जो तोड़फोड़ होगी वो आपको बताएंगे हम अगले पेजेस पे। कंसेप्ट नंबर टू ज्यादा आसान है और लॉजिकल भी है, ध्यान से देखिए। तो मेरे भाई जो यहाँ पे इंटरैक्शन हो रहा है, जो यहाँ पे इंटरैक्शन हो रहा है उसमें दोनों ऑर्बिटल्स कैसे हैं? ऐसे पैरेलल, समझ आ रहा है। लेकिन यहां पे जो मेरे भाई इंटरैक्शन हो रहा है, ध्यान से देखिए भाई साहब, हर चीज में लॉजिक है ना यार, रटना क्यों, समझो। एक पी ऑर्बिटल ऐसा है लेफ्ट वाला, जो राइट वाला सिग्मा है वो ऐसा है ना। तो मेरे भाई कहां पे इंटरैक्शन ज्यादा अच्छा होना चाहिए, एक बार देख लीजिए। एक बार ये है ऊपर वाले में ऐसा, ये तिरछा बैठा है, एंड नीचे वाले में दोनों के दोनों ऐसे बैठे हैं। तो किसका इंटरैक्शन ज्यादा बेटर होना चाहिए? ऑब्वियसली यहां पे आपके पास बेटर इंटरैक्शन हो जाएगा, यहां पे आपके पास बेटर इंटरैक्शन हो जाएगा। समझ आया या नहीं आया? देखो हर चीज के पीछे लॉजिक है, इसीलिए आपके पास resonance is a stronger effect than hyperconjugation. Resonance is a stronger effect than hyperconjugation, than hyperconjugation. अच्छा, अगर मैं inductive effect को भी यहां पे डालना चाहूं तो inductive effect का ऑर्डर क्या होना चाहिए था? inductive इसके बाद आएगा, आप बोलोगे भाई ये कैसे? क्योंकि भाई साहब inductive में आपके पास इलेक्ट्रॉन क्लाउड की इन्वॉल्वमेंट है, यहाँ पे प्रॉपरली इलेक्ट्रॉन का इन्वॉल्वमेंट होने वाला है, जो भी आपको अगले पेजेस पे पता चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन का इन्वॉल्वमेंट होगा, यहाँ पे भी होगा, मतलब प्रॉपर चार्ज का, लेकिन यहाँ पे डेल्टाज में डील हो रहा है ना, डेल्टा प्लस डेल्टा माइनस, तो फोर्स आपको पता ही है, ठीक है, फोर्स वहाँ पे डिक्रीज हो जाएगी। इसलिए आपके पास resonance is stronger than hyperconjugation is stronger than inductive. ये आपके पास एक सिंपल ऑर्डर बन के आता है। अच्छा, एक और क्वेश्चन का आंसर सोचिए एक बार, क्या hyperconjugation परमानेंट effect होना चाहिए या वो टेम्पररी effect होना चाहिए? क्या hyperconjugation एक परमानेंट effect होना चाहिए या वो टेम्पररी effect होना चाहिए? देखिए ये हमारे पास एक परमानेंट effect रहेगा। Hyperconjugation is a permanent effect. आप बोलोगे भाई कैसे हजार बार सेम चीज रिपीट हो रही है, कुछ भी नहीं, ठीक है। जब तक बॉन्ड है जो हमेशा है, effect आपके पास हमेशा रहने वाला है, इंटरैक्शन हमेशा रहने वाला है, ठीक है। पॉज करके लिख लीजिए इसको, पॉज करके लिख लीजिए। अब देखिए हमें क्या समझ आ रहा है, हमें यह समझ आ रहा है कि hyperconjugation के टाइम पे कुछ ना कुछ सिग्मा बॉन्ड का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, ठीक है। कैसे हो रहा है लिटरली मैं अगले पेज पे बताऊंगा आपको लॉजिक के साथ। देखिए अभी तक हमें इतना समझ आ रहा है कि सिग्मा बॉन्ड का इंटरेक्शन हो रहा है। तो यहाँ पे आपके पास तीन सिग्मा है, तीन सिग्मा सी एच बॉन्ड है। यहाँ पे आइए देखो ध्यान से समझो, यहाँ पे तीन सिग्मा सी एच है, यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे दो सिग्मा सी एच है ना, देख सकते हो ना, दो यहाँ पे है। यहाँ पे आपके पास एक सिग्मा सी एच है एंड यहाँ पे आपके पास जीरो सिग्मा सी एच है। तो अब थोड़ा बहुत आपको समझ आ रहा है, थोड़ा बहुत समझ आ रहा है कि क्या होने वाला है। तो सिग्मा सी एच बढ़ रहा है, इसलिए आपके पास hyperconjugation भी बढ़ रहा है। अब ये कैसे आया वही मैं आपको समझाने वाला हूँ। अब बिल्कुल ध्यान से देखना, बिकॉज अगर आप पहले भी पढ़ के आए हो तो मैं आपकी ऐसी गलत फहमी क्लियर करूंगा, क्या बोलोगे भाई साहब इतनी गलत चीज़ें पढ़ के आते हो आप, ठीक है। हमारी तो डिग्री ही chemistry है, लिटरली iit बॉम्बे से चार साल हमने chemistry पढ़ा है भाई, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से समझिए। ओके, लिख लीजिए पहले हमारे साथ, अब मैं आपको सिखाऊंगा कैसे बनाने का है। तो hyperconjugation structure of propene, Hyperconjugation structure of propene, ठीक है। अब आपको समझ आएगा यहाँ पे एंड बहुत सारी चीज़ें भी क्लियर होंगी, बिल्कुल ध्यान से देखना। तो फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे प्रोपीन लिया, ले लीजिए, तो C H two C H C H three, मैंने यहाँ पे बॉन्ड क्यों मिस किया, बिकॉज मैं उसको ऐसे दिखाना चाह रहा हूँ, बस वही ना फैंसी तरीका जो होता है ये। अब लिखो मत, पहले समझ लो, बिकॉज इसी चीज़ से आपकी पूरे चैप्टर की समरी बन जाएगी एंड कुछ और आपकी गलत फहमी भी यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से देखना, ये हमारे पास पाई बॉन्ड है, ये हमारे पास सिग्मा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड है। तो अभी तक हमें ये तो समझ आ गया कि सिग्मा बॉन्ड का इन्वॉल्वमेंट होने वाला है, ये तो हमें समझ आ चुका है, बिकॉज mesomeric वाला फेल हो गया, inductive वाला फेल हो गया, तो कुछ नई चीज़ होनी चाहिए जो यहाँ पे आपको दिखने वाली है, ठीक है। तो ये सिग्मा बॉन्ड है, पाई बॉन्ड अपनी तरफ सिग्मा बॉन्ड को खींचेगा, ने खींचना स्टार्ट किया, तो जैसे इसने खींचा, ध्यान से देखना, इसने बॉन्ड खींचा एंड ये वाला बॉन्ड फिर इधर गया, यही तो होता है ना resonance के टाइम पे भी, ठीक है। अब आपको कॉन्जुगेशन का मतलब समझ आएगा एंड हाइपर क्यों हो रहा है वो भी समझ आएगा। ओके, तो क्या बनेगा, C H two minus, C H two minus, C H double bond, carbon के ऊपर क्या बचेगा, हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन। लेकिन साथ में क्या हुआ, साथ में ये वाला बॉन्ड टूटा भी है, तो जब ये वाला बॉन्ड टूटा तो H के ऊपर क्या चार्ज बनेगा, प्लस चार्ज बनेगा। तो मैं यहां पे लिख लेता हूं H, क्या लिख लेता हूं, H। तो अब आपको थोड़ा बहुत मतलब समझ आ रहा है कि hyperconjugation क्यों बोला जाता है। हाइपर इसलिए बोला जाता है because over and above conjugation है, मतलब सिग्मा बॉन्ड का इंटरैक्शन है, जैसे कि आप देख सकते हो। कॉन्जुगेशन क्यों बोला, बिकॉज मेरे भाई resonance हो रहा है ना, resonance हो रहा है, जब भी resonance होता है उसको हम कॉन्जुगेशन बोलते हैं। अब देखिए ध्यान से, इसको मैं हमारे के लिए बोल लेता हूँ H one, H two, H three, ताकि लोगों को ये डाउट ना आए कि भाई तीनों तो आइडेंटिकल हैं, या H A, H B, H C बोल लीजिए। अब हमने सेम चीज एच टू के साथ कर ली, करिए, तो ये वाला बॉन्ड इधर गया, ये वाला बॉन्ड इसके ऊपर गया, तो क्या बन जाएगा हमारे पास, बन जाएगा C H two minus C H double bond C H two, लेकिन हवा में क्या लटका होगा अब, एच टू प्लस लटका होगा।
H two plus लटका होगा। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूं H3 के बारे में, H3 में क्या हो जाएगा? H3 में भी सेम हो जाएगा, इधर से इधर, इधर से इधर। अब समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है कि क्यों इस प्रोसेस को hyperconjugation बोलते हैं, क्यों इस प्रोसेस को hyper, hyper because literally bond तोड़ना पड़ रहा है, बॉन्ड तोड़ के हो रहा है। कॉन्जुगेशन क्यों बोला जा रहा है? बिकॉज लिटरली आपको दिख रहा है कि ये resonance है, resonance है। अब ऑब्वियसली ये डाउट आ सकता है कि भाई साहब hyperconjugation हो क्यों रही है, hyperconjugation हो क्यों रही है? अभी तक नहीं दिखा गया। देखो पहले मेरे भाई इस मॉलिक्यूल में जो था प्रोपीन, उसमें resonance नहीं था। पहले इस मॉलिक्यूल में resonance नहीं था, लेकिन अब देखिए resonance है, माइनस resonance में ना resonance है, resonance. समझ आया नहीं आया कि क्यों hyperconjugation होता है? hyperconjugation इसलिए होता है, नंबर वन एक्सपेरिमेंटल थ्योरेटिकल वाला तो बता ही दिया आपको, लेकिन नंबर टू कि आपके पास न्यू सिस्टम में resonance प्रेजेंट हो रही है, इसलिए वहां पे hyperconjugation होता है। अब मैंने आपको बोला था मैं एक आपकी गलतफहमी यहाँ पे क्लियर करूंगा, वो देख लीजिए। तो अगर मैं स्ट्रक्चर ऑफ प्रोपीन बनाता हूं, स्ट्रक्चर ऑफ प्रोपीन, तो आप लोग ये बनाओगे हमेशा, लेकिन अब आपको समझ आ रहा है नहीं आ रहा? ये गलत है ना, ये एक्चुअल में गलत है। एक्चुअल स्ट्रक्चर ऑफ प्रोपीन क्या होना चाहिए? एक्चुअल स्ट्रक्चर ऑफ प्रोपीन देखो, देखो भाई ये ना, इनको कंबाइन करो, कंबाइन करो, स्ट्रक्चर बोल लीजिए या hyperconjugation हाइब्रिड बोल लीजिए, दोनों का सेम मतलब है। तो सबसे पहले क्या क्या फिक्स्ड है वो बना लेते हैं। तो सी एच टू फिक्स्ड है हर मॉलिक्यूल में, उसके बीच वाला सिग्मा बॉन्ड हर जगह फिक्स्ड है जैसे हम resonance हाइब्रिड के टाइम पे बनाते थे। उसके बाद ये वाला सिग्मा बॉन्ड हर मॉलिक्यूल में फिक्स्ड है, ये वाला। क्या क्या वेरिएबल है वो देखिए। तो ये हाइड्रोजन वेरिएबल है ना, हवा में है, एक बार, एक बार ये वेरिएबल है, एक बार ये वेरिएबल है, तो यहाँ पे डॉट बनेगा। प्रॉपर बॉन्ड नहीं बन पाएगा, क्यों नहीं बन पाएगा वो मैंने आपको समझा। तो ये बनेगा। पाई बॉन्ड कहाँ कहाँ पे ट्रैवल कर रहा है, इधर भी है, इधर भी है, तो वो हर जगह है, इधर भी है, इधर भी है, हर जगह मेरे भाई हमारे पास पाई बॉन्ड प्रेजेंट हो रहा है। चार्जेस भी देख लेते हैं, देखिए H के ऊपर प्लस, H के ऊपर प्लस, H के ऊपर प्लस, तो delta plus, delta plus, delta plus.
इस कार्बन के ऊपर हर बार माइनस बन रहा है, मतलब पी डेल्टा माइनस, या अगर आप बोलना चाहो कि कुछ डेल्टा वन माइनस है एंड वो जो डेल्टा माइनस है that is mathematically equal to three delta plus. Law of conservation of charge समझ आया नहीं आया? तो अभी तक जो आप प्रोपीन का स्ट्रक्चर पढ़ रहे थे वो भी मेरे भाई गलत होता है, वो भी गलत होता है, ठीक है। पॉज करके लिख लीजिए, पॉज करके लिख लीजिए। अब देखिए आगे बढ़ने से पहले फॉर एग्जांपल अगर मैं ही आपसे पूछना चाहूँ, आपको एक मैंने मॉलिक्यूल दिया जो है C H three C H two C H double bond C H C H C H three C H two. मैंने आपसे क्या पूछा? मैंने आपसे पूछा कि कितना हाइड्रोजन, मतलब कितना नंबर ऑफ हाइड्रोजन पार्टिसिपेट कर रहा है hyperconjugation. मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मैं पिछले क्वेश्चन में आपसे पूछता तो आप बोलते तीन हाइड्रोजन ऐसा है, ठीक है। मैं वही चीज़ यहाँ पे पूछना चाह रहा हूँ, कितना हाइड्रोजन hyperconjugation में पार्टिसिपेट कर रहा है। देखिए ध्यान से, ये हमारे पास है, इसके बगल वाला ये है। अच्छा, बगल वाली चीज़ को हम क्या बोलते हैं? अल्फा। इसके पीछे का लॉजिक क्या है? ये अल्फा हो जाएगा, alpha carbon, beta carbon, similarly alpha carbon, beta carbon, इस प्रकार से। हमें मतलब सिर्फ अल्फा कार्बन से होने वाला है। क्या आप इसके पीछे का लॉजिक समझ पा रहे हो? हमें मतलब सिर्फ अल्फा कार्बन के हाइड्रोजन से होने वाला है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा? क्यों? <laughs> कॉमन सेंस है ना। फॉर एग्जाम्पल अगर आप बीटा वाला लेते हो, ठीक है, आपने फॉर एग्जाम्पल ऐसा बनाया सी एच टू एच, ये तो कॉन्जुगेशन में ही नहीं होगा ना। जब आप इस वाले बॉन्ड को ऐसे लेके जाओगे उसके बाद क्या, कॉन्जुगेशन ही नहीं है। तो जब कॉन्जुगेशन ही नहीं है तो hyperconjugation कहाँ से आ जाएगा? सिमिलरली अगर मैं इधर वाला हाइड्रोजन दिखाऊं आपको, तो पिछले पेज पे हमने किया इधर से इधर, अब दिखा या नहीं दिखा? इसलिए इसका जो आंसर बन के आ जाएगा वो बन जाएगा two plus one that is three alpha hydrogens involve हो रहे हैं। आया समझ या नहीं आया क्या चल रहा है? ठीक है, इसलिए हमें अल्फा हाइड्रोजन से ही मतलब रहने वाला है। क्यों? बिकॉज उसी में तो resonance होने वाला है, बाकी सब में resonance ही नहीं होगा तो कॉन्जुगेशन ही नहीं है, मतलब आपके पास hyperconjugation ही नहीं है। ठीक है, ओके, सेम चीज अब इसमें ट्राई करिए। नंबर बी फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है ethyl benzene. ठीक है, नंबर सी, तीन चार क्वेश्चन साथ में लिख देते हैं ताकि आप फिर मैच करो कि आपका सही आया या नहीं आया। अब जहाँ पे लोग फंस सकते हैं वैसे क्वेश्चंस भी करवाते हैं ताकि आपको समझ आ जाए। कुछ कुछ लोगों को इसमें डाउट आ रहा होता है, किसको लेना है, किसको लेना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। ओके, सबसे पहले नंबर बी वाले के बारे में बात कर लेता हूँ। नंबर बी वाला तो सिंपल है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला बन जाएगा alpha carbon, and alpha carbon के ऊपर जो हाइड्रोजन्स होंगे वो हो जाएंगे अल्फा हाइड्रोजन। तो मेरे भाई alpha hydrogen will be equal to 2। अब इधर आते हैं, कौन कौन सी अल्फा हाइड्रोजन्स होंगी। देखो ये डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड के जो अगला ही कार्बन होता है वो होता है अल्फा कार्बन। सिमिलरली इधर के लिए अल्फा कार्बन, इधर के लिए अल्फा कार्बन, लेकिन कोई हाइड्रोजन नहीं है, यहाँ पे भी सेम। अब डाउट कहाँ पे आता है वो क्लियर करते हैं। डाउट ऑब्वियसली कुछ लोगों को आना भी चाहिए कि भाई डबल बॉन्ड तो ये ठीक है, लेकिन इसका बगल वाला कार्बन तो ये भी है ना, इस वाले हाइड्रोजन को हमने अल्फा हाइड्रोजन क्यों नहीं लिया? बिकॉज लॉजिकली समझो ना, ये हमारे पास सी एस पी टू बॉन्ड है, ये सी एस पी टू है। इनऑर्गेनिक के टाइम पे आपने पढ़ा ही है कि एस पी टू है, एस पी थ्री है, एस पी है, किसको तोड़ना सबसे ज़्यादा आसान रहता है? ऑब्वियस सी बात है जो आपके पास एस पी थ्री है, जैसे यहाँ पे एस पी थ्री, पिछले सारे क्वेश्चंस में हमारे पास हमेशा ही एस पी थ्री था, तो जो एस पी थ्री है उसको तोड़ना आसान रहता है, एस पी टू एस पी को तोड़ना मुश्किल रहता है, इसलिए हम लोग एस पी थ्री को ही मानते हैं अल्फा हाइड्रोजन। तो जब हम यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन की बात करेंगे तो वो बन के आ जाएंगे, ना कि इनको इंक्लूड करना है। समझ आ गया? तो ये जिनको डाउट होता है उनके लिए मैंने पहले ही क्लियर कर दिया डाउट आने से पहले। आया समझ या नहीं आया? ठीक है, पॉज करके लिख लीजिए इसको, पॉज करके लिख लीजिए। ओके, अब ट्राई करिए नंबर डी, क्वेश्चन लिखिए number D, find the total number of, find the total number of hyperconjugation structures, find the total number of hyperconjugation structures for, for toluene, for toluene. अब इसी क्वेश्चन के द्वारा मैं आपको ऐसी चीजें प्रूव करूंगा जो आप लोग गलत पढ़ के आते हो। कुछ लोग पढ़ के आए होंगे ना यहाँ पे कि total hyperconjugation structure is equal to number of alpha hydrogen plus one पढ़ा होगा, या कुछ लोगों ने ये पढ़ा होगा is equal to alpha hydrogen. दोनों ही गलत हैं, गलत पढ़ते हो आप लोग, ठीक है। ध्यान से देखिए और सीखिए इसमें क्या होने वाला है। तो हमारे पास ये दिया गया है मॉलिक्यूल जिसका नाम है टोलुइन। टोलुइन में कितने अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है? अल्फा हाइड्रोजन है थ्री, अल्फा हाइड्रोजन है। यही तो दिक्कत है जेई में, ठीक है। हर नुक्कड़ पे खोल के रखा है जेई कोचिंग, आता लोगों को है भी नहीं बोर्ड्स लेवल का, और पढ़ा रहे होते हैं जेई का। जेई मजाक है क्या? जेई मजाक है क्या? तो मांगे क्या उन्होंने खुद क्वालिफाई किया है उसको? मजाक है क्या मेरे भाई जेई करना, ठीक है। गलत गलत चीज़ें पढ़ाएंगे, बच्चे फंसेंगे, फिर बच्चे अपने ऊपर सोचते हैं कि हमारी गलती हम ढंग से नहीं पढ़े। मेरे भाई जब पढ़ाए आपको गलत है तो आप कैसे सही कर पाओगे यार, कॉमन सेंस है। ओके, अब यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन थ्री है तो कुछ लोग पढ़ के आए होंगे कि इसका आंसर फोर होना चाहिए या तो आ, क्या है ये थ्री होना चाहिए, लेकिन दोनों ही गलत है। ट्राई करिए इसको एक बार, ट्राई करना, ठीक है, पॉज करके। ओके, इसका एक्चुअल आंसर बन के आता है सेवन। <laughs> इसका एक्चुअल आंसर बन के आता है इलेवन। अब भाई ये तो भाई ये भी फॉर्मूले से नहीं आएगा, तभी बोल रहा हूँ हर क्वेश्चन को नया क्वेश्चन मान के सॉल्व करिए। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास है सी एच थ्री, यहाँ पे हमारे पास है सी एच थ्री, तो ले लेता हूँ मैं H H H. For example मैंने इसको बोल दिया हमारे एग्जाम्पल के लिए एच वन या एच ए एच बी, जैसा आपका मन करे। इसके साथ मैं hyperconjugation करवाता हूँ, करवाइए। अच्छा, किसी को ये डाउट तो नहीं आ रहा ना कि अल्फा हाइड्रोजन थ्री कैसे है, वो तो दिखना चाहिए सभी को। ओके, तो ये बन जाएगा माइनस एच वन प्लस हवा में इधर गया इधर गया। अब तो आपको पता ही ना माइनस resonance कैसे करता है, गॉड्स इक्वेशन और कुछ भी नहीं। और क्या हो जाएगा फिर, इधर से इधर, इधर से इधर, तो यहाँ पे मेरे भाई बन के आ जाएगा ये, उसके बाद इधर से इधर, इधर से इधर। अच्छा अब क्या होगा, सी एच टू माइनस बना, जैसे सी एच टू माइनस बनेगा जो आपके पास एच वन प्लस हवा में मुड़ रहा है, सी माइनस के साथ कंबाइन कर जाएगा, तो हमारे पास बन के आ जाएगा थ्री।
क्या ये सभी को समझ आया नहीं आया? तो अभी तक हमें दिखा कि पांच तो बन गए, वन टू थ्री फोर फाइव तो बन गए। लेकिन अगर आप ध्यान से देखो तो जब हम दूसरा हाइड्रोजन निकालेंगे तब कितने बनने चाहिए? जब हमने H2 को निकाला, H2, अगर आप पांच सोच रहे हो तो गलत है। क्यों? बिकॉज तब ये जो A है एंड जो E है वो तो सेम हो जाएंगे ना। जो मेरे भाई A है एंड E है वो तो सेम हो जाएंगे, <laughs> वो तो जैसे इधर है वैसा इधर है, ठीक है। मतलब A एंड E उस वाले केस में जो अंतर आएगा वो यहाँ पे आएगा। क्यों? बिकॉज अब H1 की जगह H2 हवा में उड़ रहा होगा, H2 हवा में उड़ रहा होगा। समझ आया नहीं आया? तो यहीं पे आप देख सकते हो फाइव प्लस थ्री हो जाएगा। सिमिलरली अगले वाले में भी थ्री हो जाएगा, H3 निकाल के, तो इलेवन बन के आ जाएगा, इलेवन बन के आ जाएगा। समझ आया नहीं है? देखो दिमाग लगाना सीखो भाई, ठीक है। नेक्स्ट नंबर ई क्वेश्चन इसी पेज पे मैं करवाना चाहता हूं ताकि जो हमने पहले पेज पे देखा था वो भी आपको क्लियर हो जाए, ठीक है। ये दिया था मैंने आपको नंबर एफ, ये दिया था मैंने आपको जी। नंबर जी वैसे बात करने की जरूरत ही नहीं है बिकॉज आपको ऑटोमेटिकली देखना चाहिए कि आंसर है। ओके, अगर मैं नंबर एच की बात करूं तो नंबर एच में कितना हो जाएगा हमारे पास? नंबर एच में देख सकते हैं ना आप, दो हाइड्रोजन्स होंगे, H1 H2 मान लेते हैं हमारे सिनेरियो के लिए। तो जो H1 एक बार लिया तो पहले तो पांच बन जाएंगे, H2 में पांच तो बनेंगे लेकिन दो रिपीटेड होंगे पहले एंड आखिरी वाले, आठ बन जाएंगे। इसी में आपके पास पांच बन जाएंगे, इसमें बन जाएंगे। अब आपको समझ आ रहा है कैसे एक्सपेरिमेंटल डाटा एवं थ्योरेटिकल डाटा हमारे पास मैच करने वाला है। कैसे मैच करेगा भाई साहब? देखिए ग्यारह structures हैं, ग्यारह में से रिंग में कितनी बार नेगेटिव जा रहा है देखिए, एक दो तीन, उसके बाद इधर से तीन, इधर से तीन, तो नौ बार नेगेटिव, नौ बार नेगेटिव जा रहा है रिंग में, नौ बार नेगेटिव जा रहा है रिंग में, ठीक है। इसमें कितनी बार जा रहा है रिंग के अंदर नेगेटिव? वो जा रहा है छह बार, पहली बार से तीन, दूसरी बार से तीन, यहां पे तीन बार।
यहाँ पे शून्य बार। अब समझ आ रहा है? तो जितना ज़्यादा मेरे भाई रिंग के अंदर नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा, क्या बढ़ेगा उसका? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगा ना। लिटरली नेगेटिव चार्ज आ रहा है भाई साहब रिंग के ऊपर। अब आया समझ या नहीं आया क्या चल रहा है? इसलिए बोलता हूँ दिमाग लगाइए, दिमाग लगा के ही आंसर्स आते हैं, ठीक है, देख सकते हो, वरना ये आपका कभी आंसर आ ही नहीं सकता है अगर आप ये सब बकवास पढ़ के आए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अब हमारे पास जो एक्सपेरिमेंटल डाटा है एंड थ्योरेटिकल डाटा है वो मैच कर रहा है, अब वो मैच कर रहा है, तो बिल्कुल सही थ्योरी यहाँ पे बनाई गई है। अब समझ आया नहीं आया? ठीक है, आया फील टॉपिक का या नहीं आया? ठीक है, इसलिए बोलता हूँ दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ, ठीक है। जेई में सिर्फ आपको जेई का नहीं पढ़ना होता है, ठीक है, इसको पॉज करके लिख लीजिए। जेई से आपको लाइफ लॉन्ग लर्निंग्स मिलती हैं, ठीक है। एक तो दिमाग लगाने वाली, अगर आप अभी दिमाग लगाना सीख जाते हो तो, दूसरा कि लंबे समय तक कैसे हम सस्टेन कर सकें किसी चीज़ को, ठीक है, एक वो स्टैमिना, एक वो पेशेंस मोर इंपॉर्टेंटली बनती है जेई की preparation से। ओके, फिर आपकी कॉलेज लाइफ उससे बहुत आसान रहती है, तो आपको कॉलेज में जाके समझ। ओके, नेक्स्ट नंबर एच के ऊपर चलते हैं। नंबर एच में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ से बताना चाहता हूँ जो जेरी मार्स से डिराइव होती हैं, जो इम्पॉर्टेंट भी है इनऑर्गेनिक के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डायग्राम बनता है, ठीक है। देखिए बिल्कुल ध्यान से, इसको लिखना मत, पहले समझ लो। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने प्रोपीन लिया, प्रोपीन का यहाँ पे मैं आपको स्ट्रक्चर भी बना के दिखाना चाह रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से, इसको लिखना मत, पहले समझ लो यार, ठीक है, तभी फील आएगा। तो सी है, उसके साथ तीन सिग्मा है। अच्छा, सिग्मा बॉन्ड कैसे बनता है ये तो सभी को पता है ना, ठीक है। ये इसके पी ऑर्बिटल है, जो हमारे पास स्फेरिकल आएगा एस हाइड्रोजन वो लेके आएगा। तो ये जो ओवरलैप हमारे पास हो रहा है इसको क्या बोलते हैं? सिग्मा बॉन्ड बोलते हैं ना, और क्या बोलते हैं? बचपन से पढ़ रहे हो आप इसको, कोई दिक्कत किसी को नहीं होनी चाहिए। समझ आया नहीं है? लिख देता हूं मैं सिग्मा, सिग्मा। ओके, अब पाई बॉन्ड कैसे बनता है, जैसे बुक्स में बनाया जाता है वैसे ही मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं। बुक्स में आपने देखा ना ऐसे बना होता है, ऐसा पता है ना, कि फिर इसको भरा भी होता है कभी कभी, अब दिख रहा होगा, सही बात है ये नहीं है?
ये हमारे पास पाई बॉन्ड है। क्या है मेरे भाई? पाई बॉन्ड है। बिल्कुल ध्यान से समझना है इसको, जल्दीबाजी मत करना लिखने की, ठीक है। अब हमें ये तो समझ आ गया hyperconjugation कैसे बनाते हैं, कैसे देखना होता है। लिटरली आपको अल्फा हाइड्रोजन काउंट करना है, तीन चार पाँच, वो तो बच्चा बच्चा कर सकता है। अब यहाँ पे ध्यान से समझना, hyperconjugation हो कैसे रहा है वो हम समझने की कोशिश करेंगे। मैं ये बोलता हूं कि जो हमारे पास सिग्मा बॉन्ड है एंड जो हमारे पास पाई बॉन्ड है, जो सिग्मा बॉन्ड है एंड जो पाई बॉन्ड है, उनके इंटरेक्शन को हम क्या बोलते हैं? Hyperconjugation. ये गलत है, ये मेरे भाई गलत है। आप बोलोगे ये कैसे यार, ये क्या हो गया सडनली? देखो अगर मैं बात करता हूं पाई बॉन्ड की, तो क्या आपको समझ आ रहा है? पाई बॉन्ड में तो ऑलरेडी जो जगह है वो पूरी की पूरी खत्म है। पाई बॉन्ड मतलब क्या, दो इलेक्ट्रॉन्स मौजूद है ना, उससे ज्यादा थोड़ी रख सकता है वो एक डिब्बे के अंदर, तो मतलब वहां पे जो जगह है वो खत्म हो चुकी है। कार्बन के ऑलरेडी सारे बॉन्ड्स बने हुए हैं, चार बॉन्ड्स यहाँ पे भी बने हैं, यहाँ पे भी बने। तो फिर आप बोलोगे मेरे भाई बॉन्ड बना कैसे, hyperconjugation हुआ कैसे, वो समझाइए। तो देखिए बहुत ही सिंपल है। आपको याद होगा इनऑर्गेनिक में आपने एक चीज़ पढ़ी होगी कि एक बीएमओ होता है जो एनबीएमओ से ज़्यादा स्टेबल होता है, जनरली एबीएमओ से ज़्यादा स्टेबल होता है। ये पढ़ा होगा ना आपने। तो मेरे भाई जितने बीएमओज होते हैं क्या उतने एबीएमओज नहीं होते? बिल्कुल होते हैं ना। इसका मतलब यहाँ पे pi orbital, sorry pi bond तो हमने बना दिया, लेकिन उसका काउंटर पार्ट एबीएमओ भी तो प्रेजेंट हो रहा होगा ना, एबीएमओ भी तो प्रेजेंट हो रहा होगा। और एबीएमओ को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं हम? स्टार से रिप्रेजेंट करते हैं। याद आया या नहीं आया? एबीएमओ को हम स्टार से रिप्रेजेंट करते हैं। तो क्या पाई बॉन्ड इंटरैक्ट कर सकता है? नहीं, because pi already fulfilled है। तो क्या पाई स्टार रिएक्ट कर सकता है? बिल्कुल। तो जो इंटरैक्शन हो जाएगा वो एक्चुअल में होना चाहिए। अच्छा पहले यहाँ पे डाउट आ रहा होगा कि भाई सिग्मा स्टार क्यों नहीं लिया? आ रहा ही नहीं आ रहा? अच्छे बंदों को डाउट आना चाहिए कि भाई पाई स्टार क्यों लिया, सिग्मा स्टार भी तो खाली पड़ा ना कार्बन का। मेरे भाई जो सिग्मा स्टार है वो तो ऐसे लेट रहे होंगे ना यहाँ पे, वो किसी और प्लेन में प्रेजेंट हो रहे होंगे। तो क्या इसमें और इसमें अच्छा इंटरैक्शन हो पाएगा? नहीं हो पाएगा ना। इसलिए यहाँ पे सिग्मा सिग्मा स्टार का इंटरैक्शन नहीं लिया जाता है, because better interaction is happening between sigma and pi star in this scenario. समझ आया नहीं आया? तो लिख लीजिए, hyperconjugation is Hyperconjugation is an interaction between, hyperconjugation is an interaction between, an interaction between, between sigma filled, filled है ना यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, sigma filled and pi star vacant, and pi star vacant, and pi star vacant. आया समझ या नहीं आया? ठीक है, तो सिग्मा एंड पाई स्टार के बीच में इंटरैक्शन हो रहा है, ना कि सिग्मा एंड पाई के बीच। This is very important, pause करके लिख लीजिए। डिराइव कर दिया है आपके सामने, डिराइव कर दिया मेरे भाई आपके सामने, ठीक है। अब इसकी थ्योरी लिखवा देते हैं हम आपको एक जगह, बिकॉज लॉजिकली तो बहुत सारी चीज़ें बता दी, लेकिन फॉर्मेलिटी बेसिस पे थ्योरी भी लिखवानी पड़ती है। तो लिखिए नंबर वन पॉइंट थ्योरी का, थ्योरी का लिखिए, hyperconjugation is observed in, hyperconjugation is observed in, is observed in, observed in double bonds, triple bonds, carbocations and free radicals. Last दो कैसे आए बताऊंगा, ठीक है, अभी चल रही चीजें, पहले लिख लो। Hyperconjugation is observed in double bonds, advance के पीवाईक्यूज भी करवाएंगे हम आपको, ठीक है, वो सब तो ऐसे ही चुन्नू मुन्नू से होते हैं। Is observed in double bonds, triple bonds, carbocations and radicals. Second point लिखिए, सोच के मुझे बताइए पहले तो। मैं ये बोल रहा हूँ कि एक मॉलिक्यूल के पांच hyperconjugation structures बन रहे हैं, एक मॉलिक्यूल के बीस बन रहे हैं, कौन सा लॉजिकली ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए? बीस वाला। क्यों? बिकॉज hyperconjugation भी तो resonance है ना, ठीक है, तो resonance बढ़ता है तो stability बढ़ता है, पिछले लेक्चर में आपको बताया गया है। देख लीजिए, hyperconjugation is, hyperconjugation is a type of resonance. Hyperconjugation is a type of resonance, type of resonance, type of resonance. Hence, hence if number of hyperconjugation structures increases, hence if number of hyperconjugation structure increases, stability also increases, stability also increases. ठीक है, थर्ड पॉइंट लिखिए उसके बाद, third point, hyperconjugation is also known as, Hyperconjugation is also known as no bond resonance. Hyperconjugation is also known as no bond resonance. No bond resonance. No bond resonance. ठीक है। अच्छा, नो बॉन्ड resonance कैसे बोल रहे हैं, क्या आपको ये समझ आ रहा है? बिकॉज लिटरली, लिटरली आप लोग देख सकते हो कि बॉन्ड तोड़ के, जैसे यहाँ पे हमने एच वन के साथ किया ना, तो बॉन्ड तोड़ रहे हैं, देखो बॉन्ड टूटा है ना, बॉन्ड तोड़ के resonance चालू किया गया है, इसलिए हम इसको बोलते हैं no bond resonance, no bond resonance. उसके बाद देखिए fourth point, it is also known as, it is also known as, also known as Baker Nathan effect. नाम है बस और कुछ। It is also known as Baker Nathan, it is also known as Baker Nathan effect, Baker Nathan effect. ठीक है, आइए, तो अभी तक हमने देख लिया है डबल एंड ट्रिपल में कैसे होता है। अब ऑब्वियसली हम लोग देखना चाहेंगे आपके पास ये कैसे होगा जब हम कार्बोकैटायन लेंगे या रेडिकल लेंगे। तो सबसे पहले मैं कार्बोकैटायन लेना चाहता हूँ, देख सकते हैं आप लोग, पहले समझ लो, लिखना मत। C H three C H two plus दिया गया है, वैसे आपको देखते ही फील आना चाहिए कि क्या होने वाला है अब। तो जो कार्बन है उसके पास तीन हाइड्रोजन है जो सिग्मा बॉन्ड के द्वारा बैठे होंगे, सिग्मा सिग्मा सिग्मा। जो कार्बन है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, जो कार्बन है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। अच्छा, अब एक चीज सोच के बताइए, जो इंटरैक्शन होगा, जो भाई साहब यहाँ पे इंटरैक्शन होगा, क्या वो सिग्मा, मतलब ये जो सिग्मा है, क्या वो सिग्मा एंड पाई में होगा या पी में होगा, एस में होगा, पाई स्टार पी स्टार, किसमें होना चाहिए? सोचिए दो सेकंड पॉज करके। क्या जो इंटरैक्शन है वो सिग्मा और किसमें होगा? वो होगा मेरे भाई सिग्मा एंड, अगर आप पी स्टार सोच रहे हो या पाई स्टार सोच रहे हो तो गलत है। क्यों? बिकॉज मेरे भाई पी तो ऑलरेडी वेकेंट है ना, जो P है वो तो ऑलरेडी वेकेंट है। देखो ना, कार्बन के पास दो, चार, छह इलेक्ट्रॉन्स हैं, मतलब दो के लिए ऑलरेडी जगह है, इसलिए यहाँ पे जो इंटरैक्शन हो जाएगा उसमें एंटी बॉन्डिंग की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, बिकॉज ऑलरेडी हमारे घर पे, जब हमारे घर पे खाली जगह है गेस्ट्स को रखवाने के लिए तो हम उनके लिए होटल क्यों करवाएंगे, वही वाली बात है। जब ऑलरेडी घर पे खाली जगह है तो हमारे पास गेस्ट्स वहाँ पे आराम से रुक सकते हैं। समझ आया नहीं आया? अच्छा, अगर मैं आपसे बोलना चाहूँ कि इसका चुन्नू मुन्नू से क्वेश्चन है यार, नंबर ऑफ hyperconjugation structures कितने बन जाएंगे, वो कैसे बनाएंगे? सेम लॉजिक, ठीक है। तीन अल्फा हाइड्रोजन है, वैसे तो आपको ये देख के समझ आना चाहिए, तीन है तो तीन बनने चाहिए, लेकिन अगर हम बनाना भी चाहें तो वो भी आपको दिखा देते हैं एक बना के। तो फॉर एग्जांपल ये है, बिकॉज सेम ही फंडा है, यहाँ पे सी एच टू प्लस है, इन दोनों के बीच में इंटरैक्शन होगा, जैसे मैंने यहाँ पे आपको दिखाया, इंटरैक्शन करवाइए, इधर से इधर गया, बॉन्ड टूटेगा, तो क्या बन जाएगा, C H H double bond C H two, and हवा में क्या लटका होगा, एच वन प्लस लटका होगा। Conservation of charge etcetera etcetera सब यहाँ पे वैलिड हो रहा है। आप बोलोगे और दो कैसे बनेंगे, वो आप कर सकते हो ना, अब एच टू से बन जाएगा दूसरा एंड एच थ्री से बन जाएगा तीसरा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आपके पास तीन अल्फा हाइड्रोजन है, तो तीन hyperconjugation structures आराम से बन के आ जाएंगे, तीन structures बन के आ जाएंगे। पॉज करके लिख लीजिए। आइए भाई आगे कंटिन्यू करते हैं। ये आपके पास iit JEE, तो जिसको आप JEE Advanced बोलते हो, 2011, उसका क्वेश्चन है, ट्राई करिए। आपसे बोला गया है the total number of contributing structures showing hyperconjugation involving C H bonds for the given carbocation is, ये पूछा गया है। आइए सॉल्व करें फिर इसको, ठीक है। पॉज करके ट्राई करिए, फिर मैच करिए, कॉन्फिडेंस लाइए अपने अंदर। देखिए लिटरली एडवांस क्वेश्चन है ये। तो आपके पास प्लस चार्ज है, ठीक है, ये अल्फा कार्बन होगा, ये अल्फा कार्बन होगा, एंड साथ में आपके पास ये अल्फा कार्बन होगा। तो तीन अल्फा कार्बन हमारे पास मौजूद हैं, तीन अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पे है, दो यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, बन के आ जाएगा बताइए आसान, ठीक है, लिख रहे हो तो छाप लो। नेक्स्ट आइए, JEE Advanced 2013, JEE Advanced 2013, ये आपके पास मल्टीपल करेक्ट है, मल्टीपल करेक्ट है। ट्राई करिए इसको पॉज करके एक बार, क्वेश्चन ध्यान से देखिए। ये Advanced में आने से पहले शायद KVPY में भी आ चुका है, NSEC में भी आ चुका है, तो एक रिपीटेड क्वेश्चन है ये बहुत सारा जो एग्जामिनेशंस में आता रहता है, ठीक है। सिंपल थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है। आपसे बोला गया tertiary butyl cation, tertiary butyl cation मतलब कटायन है तो सिग्मा एंड PMT में हो रहा था इंटरैक्शन। देखो आपको नहीं भी आता ना तो भी आप कर सकते थे इसको, ठीक है। कटायन है मतलब कार्बन का ऑर्बिटल खाली है ना, पी ऑर्बिटल सिग्मा स्टार के साथ तो हो नहीं रहा होगा, पी उसका खाली है, यहाँ पे सिग्मा स्टार के साथ तो हो नहीं रहा होगा, फर्जी। तो वैसे ही आपका आंसर सही आना चाहिए था। अगर आपने नहीं भी पढ़ा होता ये किसी टीचर से तो भी आपका बिना पढ़े ये आंसर सही आना चाहिए था। इतना सिंपल क्वेश्चन आया समझ क्या चल रहा है? ठीक है, पॉज करके लिख लीजिए। नेक्स्ट आगे चलते हैं, अब थोड़ा सा चेंज करते हैं। अभी तक हमारे पास जी एच आई आई क्वेश्चंस हो चुके हैं, इसको मिला के। नंबर के क्वेश्चन की हेडिंग डाल लीजिए जो भी हम करेंगे। Compare the stabilities of the following compounds, compare the stabilities of the following compounds, ठीक है, ट्राई करना। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन वन ये दिया गया है, जे के एल, ध्यान से पढ़िए क्या बोला गया है, stabilities of the compounds compare करना है, जल्दबाजी मत करना, जल्दबाजी मत करिए, हमारे क्वेश्चंस फंसते हैं इसमें, बिल्कुल ध्यान से करोगे तभी आप आगे बढ़ोगे। ध्यान लगाना सीखो यार, ऐसे नहीं कि आप यहाँ पे पढ़ रहे हो दिमाग में कुछ और चल रहा है। जब तक दिमाग उनमें आप ध्यान लगाओगे फिर चीज़ में मुश्किल। ये है साथ में C H double bond C H. Okay, सबसे पहले मैं नंबर के वाले को डिस्कस कर लेता हूँ, नंबर एल वाला भी सॉल्व कर लीजिए। पहले हम नंबर के को डिस्कस कर लेते हैं। तो नंबर के में क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, जीरो अल्फा हाइड्रोजन, यहाँ पे तीन अल्फा हाइड्रोजन, यहाँ पे छः अल्फा हाइड्रोजन, कोई दो राय नहीं है, ये सही होना चाहिए, ठीक है। नंबर एल को देख लेते हैं। नंबर एल में आपके पास यहाँ पे है दो अल्फा हाइड्रोजन, सिर्फ दो ही है ना ये वाले, डबल के लिए भी रिंग के लिए भी। यहाँ पे जीरो।
यहाँ पे जीरो, यहाँ पे तीन, है ना, दो यहाँ से एक यहाँ से। तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? करेक्ट आंसर हो जाना चाहिए D A B is equal to C. ये किया तो गलत है। B is equal to C या सी ग्रेटर देन बी, कोई भी आपने माना है तो ये गलत है। क्यों? बिकॉज आज ही आपको बताया मैंने कि जो resonance होता है that dominates over hyperconjugation, that dominates over inductive. तो मेरे भाई ध्यान से देखिए, तो जो नंबर ए एंड सी है, असली कंपटीशन वहीं पे है, बिकॉज वहां पे resonance प्रेजेंट है। लॉजिकली समझो ना, resonance के टाइम पे पाई बॉन्ड मूव कर रहा है, लेकिन hyperconjugation के टाइम पे सिग्मा बॉन्ड तोड़ के मूवमेंट हो रहा है, तो वो ज़्यादा मुश्किल है बिकॉज सिग्मा बॉन्ड तोड़ना मुश्किल रहता है, जैसे आपको बताया गया है। वही चीज़ यहाँ पे आपके पास हो रही है। समझ आया नहीं आया जो लोग गड़बड़ कर रहे हैं इसमें? इसलिए जो करेक्ट आंसर होना चाहिए था वो हो जाएगा सी, तो ये C more than A. B and D में फर्जीवाड़ा वाला कंपटीशन था, तो वहां पे डी विंस ओवर बी। आया समझ या नहीं आया? ठीक है, तो यहाँ पे resonance है ना, देखिए ज़्यादा बड़े सिस्टम में resonance है, यहाँ पे इतने ही सिस्टम में resonance है, इसलिए जहाँ पे ज़्यादा resonance होगा वो जीत जाएगा hyperconjugation के ऊपर। इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, गलती नहीं होनी चाहिए आज के बाद इसके अंदर। ठीक है, शीट्स मिलेंगी आज तो बेसिकली एम एस चौहान से Homework मिलेगा, तो करिए प्रैक्टिस। नेक्स्ट नंबर एम पे आइए, नंबर एम फॉर एग्जांपल हमारे पास ये मॉलिक्यूल दिया गया है, ये जो दूसरा मॉलिक्यूल है वो हमारे पास ये है, मॉलिक्यूल वो हमारे पास A B and C. Pause करके सोचिए क्या आंसर होना चाहिए, फिर मैच करिए कि क्या आपका सेम आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा उससे। ओके देखिए, तो यहाँ पे पहले अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं वो तो सभी को दिख रहा है ना, तीन है, दो नीचे से एक ऊपर से, तीन अल्फा हाइड्रोजन हैं। अच्छा इधर कितने अल्फा हाइड्रोजन हैं? तीन इधर से, दो इधर से, दो इधर से भी बेंजीन के साथ है वो सेवन है। इधर कितने हैं? दो यहाँ से, एक यहाँ से। अच्छा एक्चुअल कंपटीशन किस किस के बीच में पहले वो देख लेते हैं। तो जो एक्चुअल कंपटीशन है भाई साहब वो है, देखो ज़्यादा resonance, ज़्यादा resonance, तो वो है बिटवीन बी एंड सी। तो बी एंड सी में से बी जीत जाएगा बिकॉज ज़्यादा हाइपर।
ये सबसे फर्जी बन के आ जाएगा। इसको आपको दिमाग में रखना है भाई, गलती मत करिएगा इसमें फ्यूचर में भी, बार बार आपको बता दिया है। अब आया समझ या नहीं आया क्या चल रहा है? ठीक है, पॉज करके लिख लीजिए। Resonance dominates over hyperconjugation always, ठीक है, स्किप मत करिए इसको दिमाग से। नेक्स्ट आगे चलते हैं। अब सिंस stability हम देख रहे हैं तो stability के टाइम पे हम hydrogenation को भी इन्वॉल्व करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए, heat of hydrogenation, heat of hydrogenation. अच्छा, नाम से समझ आ रहा है आपको heat of hydrogenation का मतलब क्या है? मतलब ये है hydrogenation के टाइम पे जो heat रिलीज हो रही है सिस्टम से, उसको बोलते हैं हम heat of hydrogenation. लिखना मत, दो मिनट पहले समझ लो। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये लिया, इसमें मैंने H2 ऐड किया। अभी हम बेसिक्स पढ़ रहे हैं hydrogenation के, ये मैं आपको पढ़ाऊंगा एल्केन के अंदर बहुत डिटेल में। तो क्या बन जाएगा, हाइड्रोजन ऐड कर दीजिए तो हमारे पास बन के आ जाएगा ये। सिंपल है ना बस। सिमिलरली फॉर एग्जांपल अगर मैं ये ले लूँ, ध्यान से समझना पहले मैं बोल क्या रहा हूँ, ठीक है, लिखना मत। अगर आपको लगता भी आपको बहुत कुछ आता है तो एग्जाम में दिखाना, ठीक है, अभी होल्ड करके रखो उस चीज़, बिल्कुल ध्यान से समझना। पहली बात, क्या आपको समझ आ रहा है कि ये एक्सोथर्मिक कैसे होने वाला है, वो समझिए। यहाँ पे इसको मैं मान लेता हूँ गाल, गाल, ठीक है, एंड इसको मान लेता हूँ लप्पड़। तो जब गाल पे लप्पड़ पड़ता है, आवाज़ आ रही है? आनी चाहिए, ठीक है, तो आवाज़ आ रही है ना। तो बेसिकली जब आप गाल के ऊपर लप्पड़ मारते हो तो वो एरिया भी गर्म हो रहा है। ट्राई करिए, कुछ लोगों के घर पे तो रोज़ ही होता होगा उनके साथ, तो आप देखोगे कुछ ना कुछ heat रिलीज हो रही है। जैसे हमारे केस में साउंड एनर्जी एवं वो जो एरिया है वो भी heat हो रहा है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? तो इसलिए एनर्जी रिलीज हो रही है, एनर्जी रिलीज हो रही है। कौन से प्रोसेस के टाइम पे हो रही है भाई साहब? प्रोसेस का नाम है hydrogenation. जैसे आपको बोलते हैं ना हाइड्रेशन करिए बॉडी का, तो बॉडी का हाइड्रेशन मतलब क्या? क्या आप पानी पियोगे, मतलब बॉडी में पानी ऐड करोगे। सिमिलरली hydrogenation का मतलब क्या रहेगा? किसी कंपाउंड में हाइड्रोजन ऐड करोगे, तो इसको हम बोल देते हैं heat of hydrogenation, heat of hydrogenation. अच्छा, सेम चीज नीचे भी हो रही होगी, क्या ये सभी को समझ आ रहा है? गाल प्लस लप्पड़, गाल प्लस लप्पड़। तो स्टेटमेंट ऐड कर लीजिए, स्टेटमेंट ऐड कर लीजिए, heat of hydrogenation is exothermic in, Heat of hydrogenation, hydrogenation detail में नहीं पढ़ाया है, ये बस बेसिक्स बताए हैं, अभी डिटेल में एल्केन में पढ़ाता हूँ मैं। Heat of hydrogenation is exothermic in nature, exothermic in, pause करके लिख लीजिए इस पेज को, पॉज करके लिख लीजिए। अच्छा, अब मेरा एक क्वेश्चन ये है, लॉजिकली मुझे सोच के बताना। फॉर एग्जांपल मैंने एक कंपाउंड लिया जो है ए, एक कंपाउंड है बी, मतलब कोई भी ऐसे कंपाउंड से ए एंड बी। मैंने ये बोला कि जो कंपाउंड की stability है वो ए की बी से ज़्यादा है। मैंने ये एज्यूम करने के लिए बोला कि कंपाउंड ए की जो stability है वो कंपाउंड बी से ज़्यादा है। तो इसका मतलब क्या है कि रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या होना चाहिए, मतलब दोनों में से जल्दी रिएक्ट कौन करेगा इनमें से? ऑब्वियसली बी जल्दी रिएक्ट करेगा ए से। क्या ये आपको समझ आता है कैसे किया गया? ऑब्वियसली बात है, जैसे कोल वर्सेस पेट्रोल, कोल ज़्यादा स्टेबल है, पेट्रोल कम है, तो पेट्रोल जल्दी रिएक्ट करता है, वही वाली बात है, ठीक है। तो मुझे लॉजिकली एक चीज़ सोच के बताओ, तो ए एंड बी में से किसका heat of hydrogenation ज़्यादा होना चाहिए मैग्नीट्यूड में? ए एंड बी में से किसका heat of hydrogenation ज़्यादा होना चाहिए? तो जो हमारे पास ऑर्डर हो जाएगा वो हो जाएगा बी मोर देन ए। समझ आ रहा है कैसे डिराइव हुआ ये? जो चीज़ ज़्यादा रिएक्ट करेगी वही तो जल्दी आगे जाएगा ना रिएक्शन, और जैसे रिएक्शन ज़्यादा आगे गया तो ज़्यादा heat आएगी। अगर कोई चीज़ स्टेबल है, स्टेबल है इसको मान लेते चलो स्टेबल है, तो वो कम रिएक्ट करेगी, जब रिएक्ट ही कम किया तो रिएक्शन ही आगे कम गया। इसका मतलब जो heat of hydrogenation का stability के साथ अगर मैं रिलेशन निकालूं तो वो क्या बन जाएगा, it is inversely proportional to the heat of hydrogenation is inversely proportional to the stability, to the stability. अच्छा, अभी मैंने सिर्फ हाइड्रोजन ऐड किया, अगर मैं कोई और भी चीज़ ऐड करता तो क्या आपको लॉजिकली समझ आ रहा है? लॉजिकली समझ आ रहा है कि वहां पे भी heat हमेशा रिलीज ही होगी। तो फॉर एग्जांपल कोई कंपाउंड ए प्लस बी कर रहा हूं, लॉजिकली देखो, कंपाउंड ए प्लस बी कर रहा हूं और कुछ सी बन रहा है, दोनों मिला के, तो क्या वहाँ पे हमेशा ही heat रिलीज नहीं होगी? हमेशा ही heat रिलीज होगी। आप इसको गाल प्लस लप्पड़ वाले एग्जाम्पल से समझ सकते हो। तो जब मैं दो चीज़ें मिला के एक चीज़ बनाऊँ, उस रिएक्शन को हम organic में बोलते हैं, क्या बोलते हैं? एडिशन रिएक्शंस। एडिशन ये तो होता है ना, वन प्लस वन टू कर दिया, वही तो एडिशन रिएक्शन। तो क्या आपको समझ आ रहा है? दुनिया का हर एडिशन रिएक्शन, दुनिया का हर एडिशन रिएक्शन एक्सोथर्मिक हो जाएगा। दुनिया का हर एडिशन रिएक्शन एक्सोथर्मिक हो जाएगा। देखिए कैसे डे टू डे एक्टिविटीज से मैंने आपको समझा दिया कि कैसे आपके पास रिएक्शन जो है वो भाई साहब एक्सोथर्मिक बन के आ जाएगा, एक्सोथर्मिक बन के आ जाएगा। ठीक है, तो all addition reactions are exothermic in, लिख लीजिए इसको भाई, पॉज करके लिख लीजिए, बहुत ही शानदार तरीके से, सिंपल तरीके से आपके सामने डिराइव्ड है। ठीक है, अब आइए इसके बाद क्वेश्चन लिखिए नंबर एन के लिए, तो हेडिंग डालिए नंबर एन के लिए, compare the heat of hydrogenation, compare the heat of hydrogenation, compare the heat of hydrogenation. ठीक है, ट्राई करिए। तो A number N, sorry, heat of hydrogenation compare करना है, नंबर ओ भी लिख देते हैं इसमें, फॉर एग्जांपल आपको दिया डबल बॉन्ड। ट्राई करिए दोनों क्वेश्चंस को साथ में, फिर डिस्कस करते हैं इसको। वैसे तो सिंपल ही है मेरे हिसाब से। ठीक है, ओके, पॉज करके ट्राई कर लिया होगा आई होप। अब हम डिस्कस कर लेते हैं इसको। देखिए ऊपर वाला तो बहुत सिंपल है। अगर मैं stability की बात करता हूँ, कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा? डी ज़्यादा स्टेबल होगा, सी देन बी देन ए। तो ये कैसे डिराइव होता है, देखो ना ध्यान से। एंगल कितना है 60 डिग्री, एंगल कितना है 120 डिग्री, एंड सिमिलरली यहाँ पे भी देख लेना एंगल कितना है, यहाँ पे 90 डिग्री है, यहाँ पे शायद 72 होगा। डबल बॉन्ड को कितना चाहिए होता है, 120 चाहिए होता है ना। जब आपने 120 वाली चीज़ को 60 डिग्री में रखा है तो बेंडिंग समझ आ रही है, इतनी भयंकर बेंडिंग हो रही होगी, बिकॉज उसको चाहिए 120, आपने दिया 60। यहाँ पे उसको 120 चाहिए, आपने दिया 120, मजे हैं उसके, इसलिए stability ये बन जाएगा। अगर मैं बात करता हूँ heat of hydrogenation, it is inversely proportional to stability, directly proportional to reactivity, तो ये बन के आ जाएगा।
सेम फंडा नीचे वाले क्वेश्चन में भी आप यूज कर सकते हो। डबल बॉन्ड जो है, याद है कल का एग्जांपल बांद्रा वर्ली सी लिंक, ना ही वो बांद्रा का है ना ही वो वर्ली का है, ठीक है। तो यहाँ पे डबल बॉन्ड ना ही इसका है ना ही इसका है, लेकिन यहाँ पे जो डबल बॉन्ड है वो इसका है, यहाँ पे डबल बॉन्ड इसका है। कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा? stability की अगर मैं बात करूं तो सी सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, फिर ए होगा, फिर बी होगा। बी लीस्ट क्यों है? Because proper double bond four membered ring में है। तो heat of hydrogenation कितना बन जाएगा? ए, पॉज करके लिख लीजिए इसको। आया समझ? Number P, number P try करिए। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है ये trans two butene, cis two butene, iso and साथ में चलो प्रोपीन। पॉज करके ट्राई करिए, पॉज करके ट्राई करिए, ठीक है। अब देखते हैं खेल, इसमें आता है मज़ा। क्यों? Because भाई साहब इसमें भी छः अल्फा है, इसमें भी छः अल्फा है, इसमें भी छः अल्फा है, इसमें तीन अल्फा। तो ये तो हमें समझ आ गया कि डी तो फर्जी है। ए बी सी में कंपटीशन है, ए बी एंड सी में stability का कंपटीशन है। अच्छा, अब कैसे डिसाइड करें वो भी देखो। पहली बात, क्या आप लोग ट्रांस एंड सिस में stability डिसाइड नहीं कर सकते? ये तो बहुत आसान है ना। देखो यहाँ पे दोनों ग्रुप्स सेम प्लेन में है तो ज़्यादा रिपल्शन होगा। जहाँ पे भी फोर्स ऑफ रिपल्शन आ गई, F is equal to minus del U by del R, मतलब पोटेंशियल एनर्जी आ गई ना, वही चीज़ हो रही है। यहाँ पे दूर दूर है, इसका मतलब जो stability ऑर्डर है, हमें ये तो समझ आ गया कि ए एंड बी में से ए ज़्यादा स्टेबल है, ए एंड बी में से ए ज़्यादा स्टेबल है, एंड डी तो वैसे फर्जी था। अब आता है सी, कि जो नंबर सी है, जो आइसो वाला है, वो कहाँ पे आना चाहिए, वो कहाँ पे आना चाहिए। अब इसको कैसे सोच सकते हैं हम? दो तरीके हैं। तरीका नंबर वन, चलो दू-, दूसरा तरीका भी नहीं बताते। तरीका नंबर वन जो इंपॉर्टेंट है इसी चैप्टर का, वही सीख लेते हैं। वो क्या है? Hyperconjugation. आप बोलोगे hyperconjugation तो सेम है, लेकिन hyperconjugation के बाद जो स्ट्रक्चर बन रहे हैं वो सेम नहीं है ना। मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप ट्रांस वाले में hyperconjugation कराते हो तो स्ट्रक्चर बनाते हो, बनाइए एक बार, तो क्या बन जाएगा? एक बना के दिखा रहा हूँ, ये बनेगा नहीं बनेगा? सही है ना, ये बनेगा। अगर आप सेम चीज यहाँ पे करवाओ, एच वन के साथ ही मान लेता हूं मैं ऐसा, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे आपके पास, अच्छा कुछ लोग इसको बताते हैं ब्रांच लीनियर, अरे भाई ब्रांच लीनियर कोई कंसेप्ट ही नहीं है, आप दिमाग वाला कंसेप्ट है भाई, दिमाग लगाओ। ये बन के आ जाएगा। अब अंतर समझ आया या नहीं आया? तो जो माइनस यहाँ बन रहा है, जो माइनस यहाँ बन रहा है, दोनों डिफरेंट माइनस हैं। आप बोलोगे भाई कैसे समझाइए, देखिए ये जो माइनस है resonance में है, ये भी resonance में, दोनों ही resonance में है, लेकिन इस माइनस के ऊपर एक एक्स्ट्रा प्लस आई लग रहा है ना, C H three gives plus I, लेकिन यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा प्लस आई नहीं लग रहा है। आप बोलोगे भाई ये लगा रहा है, हाँ भाई लगा रहा है, लेकिन दूर से लगा रहा है ना, तो मान लेते हैं लगा रहा है। तो हम माइनस चार्ज जो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन रिच है उसी को हम और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उसके ऊपर डाल रहे हैं, तो दोनों इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बीच में रिपल्शन हो जाएगा, जिसके द्वारा अनस्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। आया समझ या नहीं आया? बस वही चीज़ यहाँ पे हो रही है, इसलिए this is more stable than this. ठीक है, तो अगर ये ट्रांस से ज़्यादा स्टेबल है तो सिस से तो ज़्यादा स्टेबल होगा ना, सिस में भी तो सेम माइनस बनने वाला है, बना के देख सकते हो। तो C is more than A is more than more than D, ये बन गया इसका stability ऑर्डर। जब stability ऑर्डर ये बन गया तो heat of hydrogenation का ऑर्डर क्या बन जाएगा, बिल्कुल विपरीत, तो D B D B A, लिख लीजिए इसको पॉज करके। आया समझ? आया समझ क्या चल रहा है? ब्रांच लीनियर वाला कंसेप्ट हम यूज कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन वो उतना रेलिवेंट नहीं है इसके लिए। Okay, next number Q, same question चल रहा है, heat of hydrogenation कंपेयर करने का है, ध्यान से देखना, अच्छा क्वेश्चन है। बाईसाइक्लो कंपाउंड, ये एक कंपाउंड दिया गया है आपको, सिमिलरली इसी को हम कर लेते हैं, आपको एक और कंपाउंड दिया गया है जो है ये, सेम क्वेश्चन है, heat of hydrogenation कंपेयर करने का, heat of hydrogenation कंपेयर करना है इस मॉलिक्यूल के अंदर, सोचिए। ओके, देखिए तो पहली बात तो हमें समझ आ रहा है, क्या समझ आ रहा है कि दोनों की stability तो सेम होने वाली है ना, कुछ भी डिफरेंस ही नहीं है स्ट्रक्चर में, अल्फा हाइड्रोजन सब कुछ, कुछ दिक्कत नहीं है। जब हाइड्रोजन आएगा ऐड होने के लिए ऐड होने के लिए, तो ध्यान से देखिए, उसको यहाँ पे इसका रिपल्शन मिलेगा, मतलब रिपल्शन इसको रोक रहा होगा ना, लेकिन यहाँ पे उसको इसका रिपल्शन मिलेगा छोटू से ग्रुप का। तो जब हाइड्रोजन ऐड होने के लिए आ रहा है तब उसको बड़े ग्रुप का रिपल्शन मिल रहा है, यहाँ पे छोटे ग्रुप का रिपल्शन मिल रहा है, तो कहाँ पे जल्दी ऐड हो जाएगा? ऑब्वियस सी बात है इस केस में, बिकॉज छोटू ग्रुप उसको रिपेल कर रहा है। समझ आया नहीं आया? तो जब छोटू ग्रुप रिपेल कर रहा है तो जल्दी ऐड हो जाएगा, मतलब उसकी रिएक्टिविटी बढ़ गई। रिएक्टिविटी अगर उसकी बढ़ रही है तो वहीं से हमें समझ आ जाएगा कि heat of hydrogenation हो जाएगा। ठीक है, पॉज करके लिख लीजिए। नेक्स्ट, अभी तक हमने देखा hyperconjugation पाई बॉन्ड में कैसे हो रहा है, डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, ये सब हमने देख लिया। अब हम देख लेते हैं कार्बन आयन। तो hyperconjugation in carbanion, hyperconjugation in carbanion, carbanion लिखना मत, पहले समझ लो। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक मॉलिक्यूल लिया है जो हमारे पास है सी एच थ्री एच, हमने एक मॉलिक्यूल लिया है जो हमारे पास है C H three C H two minus. ठीक है, सिंपल सा कंपाउंड है। अब हम सोच रहे हैं कि क्या हमारे हिसाब से hyperconjugation होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। देखिए एच वन लेते हैं, एच वन ने दिया इसको, क्या बन जाएगा C H two H three double bond C H two minus H one plus हवा में। आया समझ या नहीं आया? तो मेरे भाई कार्बन के ऊपर तो दस इलेक्ट्रॉन्स हो गए, जो कुछ भी कर लो जिंदगी में कभी पॉसिबल ही नहीं हो सकता है। इसका मतलब हमें क्या समझ आ गया कि no hyperconjugation is possible, no hyperconjugation is. आया समझ या नहीं आया क्या रिएक्शन हो गया? तो जब माइनस चार्जेस हैं उनमें hyperconjugation पॉसिबल ही नहीं है, कॉमन सेंस है ना, बिकॉज hyperconjugation मतलब वो दे रहा है, लेने वाला ऑलरेडी फुलफिल्ड बैठा हुआ है। आप थोड़ी जाओगे अंबानी के पास एक लाख रुपए लेके कि भाई काम करवा दे, और थप्पड़ मारेगा वो आपको। ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे हो रही है। तो वो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन रिच बैठा है, तो उसको ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, घर पे जगह ही नहीं है उसके रखने के लिए। ओके नेक्स्ट आइए पॉज करके पहले लिख लिया सभी ने। लास्ट जो हमारे पास बचता है वो क्या है? Hyperconjugation in free radicals, hyperconjugation in free radicals.
क्या hyperconjugation रेडिकल में पॉसिबल हो पाएगा? मैंने तो लिखवा तो दिया आपको कि होगा, कैसे होगा वो अब हम समझने की कोशिश करेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल लिखो मत पहले, आपको दिया है C H H H C H two radical. समझ आ ही रहा होगा आपको क्या होने वाला है, सिंपल है ना भाई। तो रेडिकल है तो वो हमेशा रेडिकल की तरह ही रिएक्ट करवाएगा दूसरों को भी, बस एक इलेक्ट्रॉन है। आया समझ? जब एक इलेक्ट्रॉन इधर गया, एक इधर गया, तो क्या बन जाएगा? तो हमारे पास बन जाएगा double bond C two. Initial charges, final charges सब बैलेंस्ड है, नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन्स भी सब बैलेंस्ड है, तो बिल्कुल वैलिड स्ट्रक्चर बनाया। क्या आपको समझ आ रहा है? मैं ये लिख देता हूँ प्लस टू मोर, तो कैसे बन जाएंगे एच टू से, तो लिख लीजिए hence hyperconjugation is possible in free radicals, hence hyperconjugation is possible in, possible in free radicals, possible in free, ठीक है, लिख लिया सभी ने। नेक्स्ट आइए नंबर आर, क्वेश्चन ध्यान से सुनिए। मेरा क्वेश्चन ये है, is a carbocation, is a carbocation more, less और equally, is a carbocation more, less और equally stabilized by hyperconjugation, stabilized by hyperconjugation in comparison to a free radical? Is a carbocation more, less or equally stabilized by hyperconjugation in comparison to a C radical? A C radical. सोचिए इसको और देखिए, सीखिए, समझिए, ठीक है। आई होप आपने सोच लिया है मेरे भाई। जब कार्बोकैटायन है उसके साथ मैंने hyperconjugation किया तो इनिशियली उसके पास छह इलेक्ट्रॉन्स थे, फाइनली आठ इलेक्ट्रॉन्स हो रहे थे ना जब डबल बॉन्ड बन रहा था बीच में। लेकिन जब मेरे पास फ्री रेडिकल है, फ्री रेडिकल में एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, मतलब सेवन इलेक्ट्रॉन्स है, Hyperconjugation किया तो आठ इलेक्ट्रॉन। तो बेसिकली दोनों डेस्टिनेशन तो सेम पहुँच रहे हैं, लेकिन ये छः से आठ पे पहुँच रहा है और नीचे वाला सेवन से आठ पे पहुँच रहा है। इसका मतलब क्या है कि जो कार्बोकैटायन है that is more stabilized, that is more stabilized in comparison to a C radical. आ गया समझ? लिख लीजिए इसको भाई पॉज करके। देखो हर चीज़ लॉजिकल है भाई, हर चीज़ लॉजिकल। ओके, तो आज के कमेंट सेक्शन के लिए ये Homework है पहले तो, एंड उसके बाद मैं आपको कुछ और भी चीज़ें बताऊंगा इसके। इसका आंसर आपको कमेंट्स में देने का है, जैसे आप पिछले वीडियोस में भी देते आ रहे हो, उससे एक डिसिप्लिन भी रहता है आप लोगों का, एंड साथ में मुझे पता चलता रहता है कितने अच्छे बच्चे हैं, क्या चल रहा है। ओके, ये है क्वेश्चन सेम है, stability मैं लिख देता हूँ पहले क्वेश्चन लिख, क्वेश्चन बोलते बोलते कुछ गड़बड़ी ना हो जाए। डबल बॉन्ड। ओके, ये आपके पास दिए गए हैं तीन रेडिकल्स। मैंने आपसे पूछा है compare the stability of these radicals, मतलब these compounds, compare the stability of these compounds. उसका आंसर आपको कमेंट्स में लिखना है। लाइक फॉर एग्जांपल आपका आंसर आ रहा है सी बी ए, तो C greater than B greater than A आपको लिखने का है कमेंट सेक्शन के, कमेंट सेक्शन के, ठीक है, पॉज करके लिख लीजिए। नेक्स्ट आगे चलते हैं, जो हमारा आखिरी पार्ट है उसका नाम है reverse hyperconjugation. Reverse hyperconjugation. लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं, this is not in syllabus, तो हम इसको पढ़ाएंगे भी नहीं, सिलेबस में नहीं है। मैं बेसिक आपको बता ज़रूर दूंगा अभी, लेकिन सिलेबस में नहीं है। Reverse hyperconjugation is not in syllabus, ठीक है, तो ज़बरदस्ती मत पढ़ते रहिए इसको, ज़बरदस्ती मत पढ़ते रहिए इसको, ठीक है। और क्या क्या होता है, सी सी hyperconjugation, वो भी सिलेबस में नहीं, सी एफ ये सब के सब सिलेबस में नहीं।
not in, तो ये दोनों के दोनों सिलेबस में नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप इसको पढ़ना चाहते हो तो इसके लिए मैं एक अलग सी छोटी सी वीडियो ज़रूर डाल दूंगा, because ये सिलेबस में नहीं है तो ज़्यादा फोकस करके इसके ऊपर कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है, ज़्यादा फोकस करके इसके ऊपर मतलब नहीं बनता, ठीक है। क्वेश्चन ट्राई करिए, लिख देना इसका आंसर कमेंट सेक्शन में। प्लीज़ मेक श्योर वीडियो को लाइक कर देना यार, बहुत एफर्ट्स लगते हैं वीडियोस बनाने के लिए भाई, पूरे टाइम चलते रहना पड़ता है, पूरे टाइम बोलते रहना पड़ता है, ठीक है, बिकॉज सामने स्टूडेंट्स तो है नहीं, ठीक है, तो पूरे टाइम बोलते रहना पड़ता है। सब्सक्राइब कर देना चैनल को, ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं फिर हम अगले लेक्चर के अंदर। ऑल द बेस्ट, जय हिंद। लाइक ज़रूर कर दीजिए मेरे।